आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनेट करें आयनिक प्रवरिती का होता है, जब क्या करते हैं कि कार्बनिक योगिक को सोडियम के साथ गरम करते हैं तो सोडियम उस कार्बनिक योगिक में जो नाइट्रोजन, फोस्पोरस, आरसेनिक होता है उसके साथ मिलकर एक या आयनिक योगिक का निर्मान हो जाता है जो पहले सहसन योजक था बाद में आयनिक बन जाता है जिसके कारण वो बिले हो जाता है पानी में बिले हो जाता है जिससे हम बहुत आसानी से इसका परिच्छन कर लेते हैं तो जब हम कारवनिक योगी को अध्यान देजेगा उस कारवनिक योगी में क्या क्या होना चाहिए नाइट्रोजन, फोस्पोरस और सलफर के जो तरतू होते हैं, वो कारवन के साथ सहसोन योजक योगिक मनाते हैं, लेकिन जैसी उसको हम सोडियम धातू के साथ गरम करते हैं, तो वो क्या करते हैं, सोडियम के साथ अभी क्रिया करके आयनिक योगिक का निर्मार करते हैं, और जब आयनिक योगी का निर्माड होता है तो यह जल में बिले होता है और जो जल में बिले होता है उसका परिछण आसानी से किया जाता है तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा कि यह पहला क्या बोल रहा है कि योगी का आयनन तेज करने के लिए ऐसा कुछ नहीं योगी का नमबर D. I hope आपको ये concept समझ में आया होगा. Thank you.